नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्स्टिंग में और आज की हमारे इस वीडियो में जैसा कि आप हमारे वीडियो की थमनेल पर देख चुके हैं और आप कुद को भी इस बात के बारे में पता हैं कि आज की हमारे इस वीडि के साथ अंति तक बने रहे तब ही आप जान पाएंगे कि कैसे आप अपने यूट्यूब चैनल को यूट्यूब स्टूडियो बीटा में 2020 के अंदर कस्टमाइज कर सकते हैं तो चली दोस्तों आज की हमारे इस वीडियो की सरुआत करते हैं वीडियो सरु करने से पहले आप से सोटे सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो सब्सक्राइब कर ले साथ ही बैल नोटिफिकेसन को भी ओन कर ले जिससे कि हमारे चैनल पर आने वाली हर नॉलिजबल वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके दोस्तों आपको अपने यूट्यूब चैनल को कस्टमाइज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर में यूट्यू को ओपन कर रखा है और मैं यहां पर पहले से अपने यूट्यूब चैनल से लॉग इन हूँ आपको भी अपने यूट्यूब से यूट्यूब के अंदर लॉग इन कर लेना है अग दोस्तों यहां पर आपको अपने चैनल के आइकन पर क्लिक करना है और चैनल के आइकन पर क्लिक करने के बाद योर चैनल पर क्लिक करना है दोस्तों जैसे हम योर चैनल पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है आप देख सकते हैं कि मेरे सामने यहां पर कोई भी आप्सन नहीं है सिर्फ और सिर्फ यहां पर ओम का आप्सन है और आप उपर की तरफ देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे सामने कस्टमाइज चैनल और यूटूब स्टूडियो का ओप्सन दिया हुआ है तो यहाँ पर हमें अपने चैनल को कस्टमाइज करने के लिए कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया है कस्टमाइज चैनल पर अब दोस्तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ चुका है अब दोस्तो यहाँ पर हमें सिंपली सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है जैसे ही हम setting के icon पे click करते हैं तो हमारे सामने यहाँ पर कुछ options आ रहे हैं यहाँ पर दूस्तों आपको customize the layout of your channel को enable कर देना है इसके अलावा आप दूसरे option को भी enable करना चाहते हो तो यहाँ से enable कर सकते हो और इन option को enable करने के बाद यहाँ से हमें save पे click कर देना है जैसे हम save करेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमारे सामने यहाँ पर हमारे YouTube channel customize हो चुका है अब यहाँ पर हमारे सामने home का option भी है उसके बाद videos का option भी है और उसके बाद playlist channel decision about और customize करने के बाद जो option आते हैं हमारे channel में वो सभी हमें यहाँ पर मिल चुके हैं तो दोस्तो बस यही थी आज की हमारी video आशा करता हूं कि आपको पसंद आई होगी मिलते हैं अगले video में तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद